So hello guys, welcome back to my channel आज हम करने वाले हैं R15M का ABS टेस्ट हम देखने वाले हैं कि इसका ABS कितना प्रॉपर काम करता है और अगर आप इसके साथ ब्रेकिंग करते हो तो confidence के साथ ब्रेकिंग कर सकते हो या नहीं कर सकते हो क्योंकि एक बाइक जितना जादा भागती है उतना ही जरूरी होता है सही टाइम पे रुकना और रुकना बहुत जादा important है अगर आप सही टाइम पे नहीं रुकते हो तो क्या हो सकता है यह आप जानते ही हो आप crash कर सकते हो और भी बहुत सारी चीज़े हो सकती है So bike आपके किस speed में कितनी देर पे रुकेगी और कितना distance पे जाके रुकेगी यह सारी चीज़े matter करती है फिलाल इंडिया में यह rule आ चुका है कि जो bike 150 CC category या उससे above है उसमें company ABS दे ही दे without ABS वो launch नहीं कर सकती इसलिए अब से कोई भी bike 150 CC के उपर कि अगर आ रही है तो उसमें आपको मिलता है ABS हाला कि single channel या dual channel यह specify नहीं किया गया है so आज हमारे पास R15M है जो कि dual channel ABS के साथ आती है ABS means anti-breaking system anti-means anti-lock breaking system जो जिसका काम होता है मैंने कई सारे वीडियो में बता है ABS का main काम होता है कि जब आप brake करते हो तो वील को lock नहीं होने देता है वो sense करता है आपकी speed जैसे कि यह sensor wire है यह sensor wire गया है यह speed उसको भेजता है ECU को और वो measure करता है कि अगर आप इस speed पे wheel आपका lock हो गया तो आप crash कर सकते हो जैसे आपने देखा होगा sudden आप जा रहे हो आपने अचानक से brake मारी और आप गिर गया ऐसे तो वो सारी चीजे रोकने के लिए ABS आया है इस bike में आज हम test करेंगे ABS और इसको चलाएंगे कुछ-कुछ speed पे हम brake मारेंगे सबसे पहले हम check करेंगे इसका rear इसके बाद हम front ABS चेक करेंगे और उसके बाद दोनों चेक करेंगे और देखते हैं कि बाइक कितनी देर में कितना distance कवर करके रुकती है वहाँ पे एक निशान बना रखता है मैं वहीं चलके brake मारूंगा तो सबसे पहले हम थोड़ी सी speed कवर करते है 50 की speed पर रहते हैं और यहां पर मैं सिर्फ rear brake मारूंगा यहां पर देखिए देखिए lock नहीं होने दे रहा है जो पीछे का rear wheel है वो lock नहीं होने दे रहा है वो बार बार वापस उसे उपर फेक रहा है और उसके बाद फिर नीचे जा रहा है फिर वापस फेक रहा है जैसे आप skit मारते थे पिछला tire से बहुत दूर था कि skit मारते हुए चले जाते थे वो भी इससे नहीं हो सकता ABS की वज़े से तो हमने 50 की speed पर brake मारा और मैं आपको दिखाता हूँ मैंने फ्रंट ब्रेक बिल्कुल छुआ भी नहीं था और बाइक कहां आके रुखी है आप देख सकते हैं अगर आप सिर्फ और सिर्फ पीछे वाला brake अप्लाई करते हैं तो बाइक की डिस्टेंस देखो मैंने ब्रेक इस लाइन पर मारी थी मैं आपको दिखा देता हूँ कितनी धूर जाके रुखी है सिर्फ 50 की speed पर यह देखी है यह जो लाइन बनी है मैंने यहाँ पर ब्रेक अप्लाई की और बाइक हमारी जाके रुखी है वहाँ पर सो यह ABS की वज़े से हुआ अगर ABS नहीं होता इसलिए मुझे सिंगल पर्सनली मुझे सिंगल चैनल ABS जादा पसंद है मतलब सिंगल चैनल ABS से कई फाइदे होते हैं क्योंकि मेंली जो क्रैश होता है वो front wheel की वज़े से ही होता है सो इसने बिल्कुल रोकने ही नहीं दिया ताकि टायर इसकिटना करें कुछ चीज़े पॉजटिव है कुछ चीज़े निगेटिव है अब हम front का यूज करेंगे यह गैप तो बहुत जादा हो गया अगर मेरी स्पीड और जादा होती तो मुझे लगता है अब हम यूज करेंगे front brake वैसे front brake का भी काम यह है लेकिन front brake ज्यादा accurate काम करता है तो यहां से देखते हैं चलिए 50 की स्पीड पर देखते हैं कि front brake पर किती दूर पर जाके रुकेगी यह पहुँच गए हम 50 और हमें मारनी है यहां पर brake अब फ्रेंट ब्रेक में आप देखे कि किती दूर आई है देखे बैक में काफी जादा दूर गई थी मतलब रियर वील पर और फ्रेंट वील पर इतना डिस्टेंस ने कवर किया 50 की स्पीड पर देख सकते हैं आप लोग यहां से यहां तक का डिस्टेंस क्रैश होने के लिए तो यह भी बहुत है यार एक तो तीन चार पॉना छे साथ आठ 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 कदम दूर जाके रुकिए यह तो अब यहां से हम हैंडेट की स्पीड पर रहेंगे और दोनु ब्रेक पूरे पूरे करेंगे फिल-ब्रियर में यहां से अप्लाई करुंगा और इया से अप्लाई करूंगा पर दोनु गोंग मैं दोनुता ऐं में और कहां जाके रूकती है जाइग पहुंच्ग heff अभी तक नहीं रूखी भाई पूरा दाबने के बाद हैंड़ेट की स्पीड पे अभी जाके रूखी है वाप रे वाप मतलब अगर आप हैंड़ेट की स्पीड पे हो और सामने अगर कुछ आ जाए तो आप समझ सकते हो कि आपका क्या हाल होने वाला है मतलब अगर इतनी दूर जाके आप रुखोगे या डिस्टेंस देख लो कितना जादा है मैं आपको दिखाता हूं सबसे पहले तो डिस्टेंस देखो एक तो तीन च्यार पांच छे ताट नो तस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला सतरा अठारा उन्नीज वीज वाइस तेईस चौबिस पाचीश चाबिस अटाइस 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 उन्तिस तीस तो गाईस आप लोगों ने देखा कि सौ की स्पीड पर ही अगर हम दोनों ब्रेक अप्लाई करते हैं तो एबियस की वज़े से आपकी बाइक रुकती नहीं है एबियस का काम है रुकने ना देना और उसकी वज़े से आपकी बाइक इतनी दूर चली आती है सो सिंगल चैनल एबियस का होना मेरे अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि वो रियर वील को जब लॉक करता है तो आपकी गाड़ी ज़्यादा पोटेंशिल के साथ रुकती है फ्रिक्शन की वज़े से ज़्यादा जल्दी रुकती है बट यहां पे रियर हम ब्रेकिंग कर लेंगे और आपकी रुक जाएगी ना तो आप देख सकते हो यहां पर बाइक खड़ी है और वो देखो डिस्टेंस इतना जादा डिस्टेंस कवर कर चुके होगे तो उसमें क्या क्या हो सकता है आप समझदार हो बाकि अगर कॉन्फिडेंस लेवल की बात से बजाएगा आपकी बैक का वील सडोन लौक नहीं करेगा जिसकी वज़ास से आपकी बाइक स्लिप नहीं करेगी ड़त आप इसकी वज़ासे रुकोगे भी नहीं और पर राइडिंग करें सान फेसरी कर सकते हो अगर आप एकसपिल्षी और एक्सालिए एक कर कर सकते हो मैनेजबल हो सो आप कर सकते हो आपकी मर्जी है लेकिन बागी अंजाम आपके सामने भाई कि अगर आप ब्रेक अप्लाई करते हो तो कितनी दूर आके रुकने वाले हो सो हाई ओप आप लोको वीडियो में मज़ा होगा और समझ भी कहा होगा कि अब्रेकिंग करते हो तो कितनी देर में आपकी वाइक रुकने वाली है बहुत इंपॉर्टन चीज़ है क्योंकि स्पीडिंग के साथ साथ रुकना बहुत जादा जरूरी है इस मैंटर में मुझे ल सब्सक्राइब कर लो मेरे दोस्त और इंस्टेग्राम पर फॉलोव नहीं किया तो फॉलोव करो फटाफट मिलते नेक्स्ट वीडियो में तिल देन बाबाई राइड हाड राइड सेफ